2021 शुरू हो चुका है तो वहीं उत्तर प्रदेश के अंदर आम आदमी पार्टी ने भी एंट्री मार दी है। अब यहाँ पर विधानसभा चुनावों को लेकर होने वाले 2022 में जो विधानसभा चुनाव होने हैं उनके लिए कहीं ना कहीं अब आम आदमी पार्टी ने कमर कस ली है और अब कहीं ना कहीं रैलियों का और जो वोट है उनको आकर्षित, अपनी ओर आकर्षित करने का सिलसिला शुरू हो गया है। मेरे साथ ज़्यादा बातचीत करने के लिए मौजूद हैं दिल्ली सरकार के मंत्री हैं। सर, एंट्री हुई है, 2021 हुआ है और 2021 के शुरू में ही आम आदमी पार्टी ने एंट्री मार दी है, तो किन मुद्दों को लेकर बीजेपी के सामने आम आदमी पार्टी चुनाव में आएगी और किस तरह मतलब जीत हासिल करेगी?
देखिए, उत्तर प्रदेश को योगी जी ने जंगल राज बना दिया है। ना यहाँ महिलाएं सुरक्षित हैं, ना दलित सुरक्षित हैं, ना पिछड़े वर्ग के लोग सुरक्षित हैं, ना यहाँ माइनॉरिटी के लोग सुरक्षित हैं, यहाँ ब्राह्मणों की भी हत्याएं हो रही हैं। तो इस प्रदेश में ये उम्मीद किसी ने नहीं की थी कि योगी जी की सरकार पूरे प्रदेश के लोगों को दो खेमे में बांट देगी। पूरे तरीके से जाति और धर्म के ना धर्म के नाम पे प्रदेश में लोगों को बांट दिया है। ना यहाँ अच्छे स्कूल हैं, ना अच्छे अस्पताल हैं, बिजली इतनी महंगी है कि लोग पे नहीं कर पा रहे, उनके कनेक्शन कटते जा रहे हैं, भय का वातावरण है। तो हम लोग उत्तर प्रदेश में इसलिए आए हैं कि उत्तर प्रदेश की जनता ये कह रही है कि आप लोगों ने दिल्ली में 26% टोटल बजट का खर्च करके एक अच्छा शिक्षा का मॉडल खड़ा किया है। आपने दिल्ली के अंदर एक भय का माहौल ख़त्म करके एक सबको साथ लेके जो योजना बनाई है, बिजली इतनी सस्ती है, 200 यूनिट फ्री है, पानी बीस हज़ार लीटर माफ़ है, और इसके साथ साथ सरकारी स्कूल अच्छे कर दिए, अस्पताल अच्छे कर दिए, मोहल्ला क्लिनिक बना दिए।
सर,
तो ये दिल्ली के लिए नहीं, आम आज यूपी को भी उसकी ज़रूरत है। यूपी के लोग चाहते हैं कि आम आदमी पार्टी यूपी में आए, इसलिए हम उत्तर प्रदेश के अंदर जिला पंचायत के चुनाव से शुरुआत कर रहे हैं और हम भय का वातावरण ख़त्म करेंगे।
सर, जो आम आदमी पार्टी है, बीजे बीजेपी पार्टी को उत्तर प्रदेश के अंदर शिक्षा व्यवस्था को लेकर घेर रही है, तो वहीं बीजेपी कहती है कि जो दिल्ली की आबादी वो काफ़ी कम है और जो उत्तर प्रदेश की आबादी है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो इसलिए यहाँ पर शिक्षा शिक्षा व्यवस्था में अंतर है, स्कूल कॉलेजों में अंतर है। क्या कहेंगे?
देखिए, सवाल जनसंख्या का नहीं है। अगर जनसंख्या उत्तर प्रदेश में ज़्यादा है तो फिर क्षेत्रफल भी बहुत बड़ा है, संसाधन भी उत्तर प्रदेश में ज़्यादा है। एक्चुअल में सवाल पैसे का नहीं है, सवाल नीयत का है। दिल्ली के सरकार की नीयत आम जनता के लिए काम करने की है, इसीलिए दिल्ली के अंदर अस्पताल भी अच्छे किए, स्कूल भी अच्छे किए और तमाम सुविधाएं जनता को दी हैं। बिजली 200 यूनिट फ्री है, पानी बीस हज़ार लीटर फ्री है, तो फ्री को छोड़ दो। हम तो बीजेपी शासित प्रदेशों से बिजली खरीदते हैं और जिन प्रदेशों से खरीदते हैं उससे सस्ती बिजली दिल्ली में हम दे रहे हैं। तो अगर दिल्ली के अंदर अच्छे स्कूल कर सकते हैं, अच्छे अस्पताल कर सकते हैं, मोहल्ला क्लिनिक बना सकते हैं, ढाई हज़ार रुपये पेंशन दे सकते हैं, बिजली सस्ती कर सकते हैं, पानी मुफ्त दे सकते हैं, तो मैं कह रहा हूँ मुफ्त ना दो, सस्ती तो दे दो।
क्या उत्तर प्रदेश की सरकार नहीं दे सकती?
सर नहीं
एक्चुअल में उत्तर प्रदेश की सरकार की नीयत ठीक नहीं है। उसको ये लगता है जाति धर्म के नाम पे बांट पे बांट के हिंदू मुस्लिम करके यहाँ चुनाव जीत लोगे, इसलिए जनता के लिए काम करने की क्या जरूरत है। लेकिन आज उत्तर प्रदेश के लोग जागरूक हो चुके हैं। अब वो धर्म के नाम पे हिंदू मुस्लिम में बंटने वाले नहीं है, अब मंदिर मस्जिद के नाम पे वोट देने वाले नहीं है। और अब गुजरात का मॉडल जो उत्तर प्रदेश में चल रहा है नहीं चलेगा, अब आम आदमी पार्टी का दिल्ली का मॉडल चलेगा।
सर 2019 के जो 2022 के जो चुनाव है बेहद नज़दीक हैं और क्या-क्या मुख्य मुद्दे हैं यहाँ पर जो आम आदमी पार्टी के रहेंगे? क्या आम आदमी पार्टी से जो यूपी की जनता है उम्मीद करे कि यहाँ पर भी बिजली फ्री होगी, क्या-क्या मुद्दे रहेंगे?
मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ, बेहद सस्ते दाम पे बिजली लोगों को उपलब्ध कराएंगे। सरकारी स्कूलों को इस लायक बना देंगे कि लोग प्राइवेट में पढ़ना पसंद नहीं करेंगे। जैसे दिल्ली के अंदर प्राइवेट स्कूलों से बच्चे नाम कटा के सरकारी में भर्ती हो रहे हैं, उसी तरह quality health service, quality education हम लोग उत्तर प्रदेश के लोगों को उपलब्ध कराएंगे। सस्ती बिजली और पानी अच्छी मात्रा में, साफ पीने योग्य पानी उपलब्ध कराएंगे। बुजुर्गों को सम्मान रूप में जो पेंशन मिलनी चाहिए, पाँच सौ रुपये पेंशन है वो भी नहीं मिलती बता रहे लोग। हमारे यहाँ ढाई हज़ार पेंशन है, वो भी हर महीने की सात तारीख को आ जाती है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि हम ढाई हज़ार नहीं कर सकते, बड़ा प्रदेश है, ढाई हज़ार नहीं कर सकते, सम्मानजनक तो दो।
सर कृषि कानून को लेकर लगातार सरकार विपक्षी दलों पर लगातार इस तरह के आरोप लगा रही है कि लगातार जो किसानों को हैं विपक्षी दल बरगला बरगला रहे हैं, बहका रहे हैं और वहीं जो कृषि कानून है वो लगातार किसानों के हित में है, इनमें कोई दिक्कत नहीं है। तो उसको लेकर क्या कहेंगे जो विपक्षी दलों पर लगातार जो किसानों को बरगलाने का आरोप लग रहा है?
ये बीजेपी को शर्म आनी चाहिए। वो कह रहे हैं कि किसानों को बरगलाया जा रहा है। किसान बहुत वेल क्वालिफाइड लोग वहाँ उनके मौजूद हैं। उन्हीं किसानों के बच्चे बॉर्डर पे देश की रक्षा कर रहे हैं, उन्हीं किसानों के बच्चे देश में बड़े बड़े अफसर बने हुए हैं और वो किसान एजुकेटेड किसान हैं। उन्होंने इस बात को अच्छे से समझ लिया है कि ये जो तीन बिल आए हैं, कानून आए हैं, ये तीनों काले कानून किसानों को बर्बाद करने वाले हैं, देश की जनता को बर्बाद करने वाले हैं। महंगाई बहुत ज़्यादा हो जाएगी, किसानों की ज़मीनें चली जाएंगी, वो लोग एसडीएम की कोर्ट में धक्के खाते रह जाएंगे, उनको न्याय नहीं मिलेगा कभी। और चूंकि उनको ये बात समझ में आ गई है इसलिए इस आंदोलन को कर रहे हैं। और ये आंदोलन केवल किसानों का आंदोलन नहीं है, आम जनता भी इससे बहुत बड़े पैमाने पर प्रभावित होने वाली है। इसलिए आम आदमी पार्टी पूरी तरीके से किसानों के साथ है, मजबूती के साथ उनके साथ खड़ी है और जो सेवा बन रही है हम सेवा भी उनकी कर रहे हैं।
सर ग्राम पंचायत चुनाव को, जिला पंचायत चुनाव को किस तरह से आम आदमी पार्टी देखती है और किस तरह से यहाँ पर प्रत्याशी उतारे जाएंगे?
मैं समझता हूँ हम यहाँ काबिल अच्छे अच्छे लोग ढूंढ के जिला पंचायत सदस्य का चुनाव लड़वाएंगे और इसी से हमारे संगठन पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर तैयार होगा और आने वाले दो हज़ार बाईस का मार्ग इसी जिला पंचायत के चुनाव से प्रशस्त होगा।
देखिए ये थे हमारे साथ दिल्ली सरकार के मंत्री हैं जो कि लगातार यहाँ पर अब 2021 शुरू होते ही 2022 के चुनाव के लिए एंट्री मार चुके हैं और यहाँ पर जो जो व्यवस्थाएं, जो सुविधाएं दिल्ली के अंदर है उनको यहाँ पर उत्तर प्रदेश के अंदर देने की बात की जा रही है। और वहीं बता दें आपको कृषि कानून को लेकर भी यहाँ पर मंत्री जी ने एक बार फिर सरकार पर निशाना साधा है, कहा है कि यहाँ पर जो कृषि कानून है वो बिल्कुल किसानों के खिलाफ है और यहाँ पर जो कानून है उसको सरकार को वापस लेना चाहिए। और वहीं बता दें आपको लगातार अब ग्राम पंचायत चुनाव को लेकर और जिला पंचायत चुनाव को लेकर भी ग्राम जो आम आदमी पार्टी है अपनी चुनावों में कहीं ना कहीं एंट्री मार दी है और कमर कस ली है। Muzaffarnagar से Newz World India के लिए तस्लीम राणा।